8 आगोस्ट पिसले 24 खंटे में केवाल कुसकुस थानबरी हलका से मुत्वम बारिश हुआ है एक जगा में हेविरेन फल हुआ जगुरनात प्रशाद 78.4 mm उसका बाद नौयागार में 63.0 mm, बालाशर में 58.3 mm केवाल कुसका स्थनबरी हलका से मुत्वम बारिश हुआ है अभी हमारा मुन्सोन उइक कंडिशन वा सब्डिवट कंडिशन चल रहा है 1 आगोस्ट से 8 आगोस्ट आज तक ए आगोस्ट माहिना में उइक कंडिशन ही है तो आगस्ट माईना में हमारा 1 अगस्ट से 8 आगस्ट तक एस वारिश हुआ है ऑफूध दिन से कम है तो इसका बाद जून से 8 अगस्ट तक 481.3 मिलइमीटर बारिश हुआ 667.7 mm बारिश शाहभी किश्रमाय तक होता है तो 28% deficient है District wise 21 districts में deficient काटगरी में है 9 districts में normal काटगरी में शाहभी काटगरी में है पर ज्यादा deficiency जो है 4 districts में भद्रग, चाजपूर, गौजपती, बुलांगीर इसमें 40% more deficiency है अभी मौन्सोन ट्राफ हमारा सिजनल ट्राफ इसमाय होता है इसे बिहार, वेस्ट बेंगल, थ्रू नौर्ट इस्टान स्टेट तरह जारा इस्टानेंट तो शाहभी से नौर्ट वार्ट लोकेशन्स में है इसका बाद से अभी मौन्सोन हमारा weak condition रहना का ही chances है जैसा आगला तीन दिन में बारिश मेंली only केवल कुछ-कुछ थानपरी हलका से मुद्धम बारिश थन्डर स्टाम लाइटिनिंग का साथ होगा पर थन्डर स्टाम लाइटिनिंग होने का ज्यादा possibility है तो थन्डर स्टाम लाइटिनिंग का प्रिकशन लेना चाहिए तो थंडर स्टाम लाइटेनिंग में मिली जो आगला 24 आवर्स में आमारा वर्णिंग है इसमें उंगूल, धेनकेनल, केउंजहर, मुहिर्भांज और कोस्टल विशे का मुस्ट अबदा डिस्टिक्स में थंडर स्टाम लाइटेनिंग का ज्यादा पासेविरिटी है और भी जो डिस्टिक्स है, उसमें भी जो रेनफाल कुछ-कुछ तानव पार होगा वो थंडर स्टाम लाइटेनिग का शाथ होने का चांसेश है तो 8, 9, 10, 3 दिन इभी इस तरह से थंडर स्टाम लाइटेनिंग का शाथ कुछ-कुछ तानव रेनफाल रहेगा और 11 बरह में थंड लिली क्लावड इसकाई रहेगा थंडा स्टम लाइट इन करशा थालका से मुद्धम बारिश कुद्ध कुद्धा एरिया में होने का चांसिस है